दोस्तों यूपी पॉलिटेक्निक में जो है आपके कुछ एक प्रश्न जो है बिल्कुल फिक्स होते हैं कि वही आएँगे। तो इसी तरीके के आज मैं एक प्रश्न के बारे में आपसे जो है मैं डिस्कस करना चाहता हूँ। ये प्रश्न है कि प्रथम सिद्धांत से अवकल गुणांक ज्ञात करना है। देखिए दोस्तों, या तो साइन एक्स का नहीं तो कॉस एक्स का नहीं तो टेन एक्स का यहाँ पर आता है अवकल गुणांक ज्ञात करने के लिए प्रथम सिद्धांत की सहायता से। तो मैं आपको आज यही बताऊँगा। देखिए दोस्तों, इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम मान लेते हैं कि y बराबर एफ एक्स और f x is equal to sine x, और साइन एक्स के जगह पर दोस्तों यार ये कॉस एक्स रहेगा तो हम कॉस एक्स मान लेंगे। तो यदि y बराबर एफ एक्स है और f x is equal to sine x है, साइन एक्स है, तो हम y को इग्नोर कर देते हैं तो f x is equal to sine x हो जाएगा हमारा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से हम क्या करते हैं कि लिखते हैं कि यदि x में h की सूक्ष्म वृद्धि की जाए तो साइन वाला x में भी h की सूक्ष्म वृद्धि होगी, यानी कि f में यदि x प्लस h जोड़ते हैं तो साइन x में भी प्लस h जुड़ेगा। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं कि f x plus h is equal to sine x plus h हो गया यहाँ से। और हम जानते हैं कि प्रथम सिद्धांत का जो सूत्र होता है वो सबसे पहले लिख लेंगे कि d y upon d x is equal to होता है दोस्तों limit h tends to zero f x plus h minus f x upon h. ये जो है आपको इक्वेशन नंबर एक यहाँ पर बना लेना है और ये जो है लिखना ही है, क्योंकि जितने सारे प्रश्न को आप सॉल्व करेंगे सब में यही फॉर्मूला लागू होगा, d y upon d x is equal to limit h tends to zero f x plus h minus f x upon h. तो ये चीज़ आपको लिखनी है। तो एफ एक्स प्लस एच के जगह जगह पर दोस्तों यहाँ पर देखिए एफ एक्स प्लस एच के जगह पर हम यहाँ पर साइन एक्स लिख सकते हैं, साइन एक्स प्लस एच। तो एफ एक्स प्लस एच के जगह पर दोस्तों हमने यहाँ पर साइन एक्स प्लस एच लिख लिया, माइनस एफ एक्स है अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला, तो हम जानते हैं y बराबर f x is equal to sine x हमने ऊपर यहाँ पर माना हुआ है, तो f x is equal to हम साइन एक्स पुट कर देंगे और अपॉन एच जो है ये फॉर्मूला के अकॉर्डिंग ही रहेगा। तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होगी। यानी कि जितनी भी सारी हम स्टेप करेंगे तो सब में तो पहला ये स्टेप कॉमन रहेगा, ये स्टेप कॉमन रहेगा, ये स्टेप कॉमन रहेगा, तीन स्टेप कॉमन रहेगा। तीन स्टेप के बाद जो चौथा स्टेप होगा जो फॉर्मूले के जगह पर पुट करने वाला रहेगा वो भी सेम रहेगा, चाहे आप किसी का भी प्रथम सिद्धांत की सहायता से अवकल गुणांक निकालिए। और दोस्तों यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो है sine x plus h minus sine x upon h जो है, यहाँ पर ये sine C minus sine D का फॉर्मूला यहाँ पर बन रहा है, यानी कि sine C minus sine D का यहाँ पर जब ये फॉर्मूला दोस्तों बनेगा तो क्या करेंगे, जैसे ही इसको दोस्तों सॉल्व हम करेंगे तो sine C minus sine D के फॉर्मूले से तो हम ये लाएँगे कि two cos x plus h by two into sine h by two, इसको हम सॉल्व करेंगे तो आएगा sine C minus sine D के फॉर्मूले से। और sine C minus sine D का फॉर्मूला आपको याद ही होगा, तो sine C minus sine D के फॉर्मूले से इसको हम सॉल्व कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों क्या है कि यहाँ पर जैसे ही हम देखते हैं तो वहाँ पे यहाँ पर जब हम ये इसको देखते हैं तो हम देखिए क्या करेंगे सबसे पहले। यहाँ पे जो two cos x plus h by two है, इसको हम क्या करेंगे दोस्तों कि इसको अलग लिख लेंगे मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पर जो दिख रहा है आपको दोस्तों साइन एच बाई टू तो sine h by two upon यहाँ पर एच बाई टू रख लेंगे। Sine h by two upon h by two ये कैसे आ जाएगा दोस्तों? तो दो से मल्टीप्लाई और दो से डिवाइड करने पर आ जाएगा हमको। यहाँ से हम दो से मल्टीप्लाई और दो से डिवाइड, देखिए दोस्तों यहाँ पर जब दो से मल्टीप्लाई और दो से डिवाइड करेंगे तो हमारे वैल्यू पर कोई इफेक्ट नहीं आएगा और sine h by two upon h by two लिख लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, तो उसके बाद हम क्या करेंगे कि इतना हम इतना चीज़ तो हमको मिल गया। अब हम क्या करेंगे कि limit h tends to zero, यहाँ पे फिर से नया topic limit h tends to zero cos x h by two और limit sine h by two upon h by two. अब दोनों पे एच टेंस टू जीरो हम ऑपरेट कर देंगे, इस पर भी ऑपरेट कर देंगे एच टेंस टू जीरो और इस पर भी हम ऑपरेट कर देंगे एच टेंस टू जीरो। तो दोनों पर हम h tends to zero operate करेंगे तो यहाँ पर रखेंगे तो cos x plus h tends to zero तो जीरो बाई टू हो जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर रखेंगे तो हम जानते हैं कि साइन एक्स अपॉन एक्स की वैल्यू एक होती है, चाहे वो रहे sine x upon x x रहे और जहाँ एक्स टेंडिंग टू यदि जीरो की तरफ रहेगा तो यहाँ पर जो है वैल्यू जो है सीधे वन हो जाएगी, चाहे sine x by two upon x by two रहे उसकी भी वैल्यू जीरो हो जाए वन हो जाएगी, और sine three x upon three x रहेगा तो भी इसकी वैल्यू वन हो जाएगी। तो इस तरीके से जो होता है उसकी वैल्यू वन हो जाती है अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला होता है। और limit h tends to zero cos x plus h by two यह का यहाँ पे है, और एच बाई टू की जगह पर हम जीरो रख देंगे तो sine limit h tends to zero sine x is equal to cos x हमको मिल जाएगा, और यही sine x is equal to cos x जो है हमको अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला लाना है। तो ये जो है मैंने साइन एक्स का करके आपको बता दिया, इसी तरीके से कॉस एक्स का आप कर लेंगे और एकदम बिल्कुल सेम प्रोसेस चलेगा, कोई कहीं भी प्रोसेस का इधर उधर नहीं होगा, सेम पैटर्न पर चलेगा, सेम सेम जो है सब कुछ चलेगा। टेन एक्स का भी सेम चलेगा, कॉसेक एक्स का भी सेम चल, जितना भी आप डिफ्रेंशिएशन निकालेंगे सबका डिफ्रेंशिएशन यहाँ पर जो है बिल्कुल ही सेम चलने वाला है। तो ऐसे में जो है ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसमें बस ध्यान देने वाली ये बात है कि कुछ तीन या चार स्टेप आप याद कर लेते हैं तो आगे आपका आंसर नहीं भी आता है तो आपको मार्क्स जो है कटेंगे नहीं, बिल्कुल मिल जाएंगे आपके मार्क्स। जैसे कि ये तो पहला स्टेप हो गया, ये आपका दूसरा हो गया, ये आपका तीसरा स्टेप हो गया, ये आपका चौथा स्टेप हो गया। तो इस तरीके से जो है आप स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करके इसका आंसर आसानी के साथ ला सकते हैं।